Hello friends and welcome to my channel statistics for all. आज के इस वीडियो में हम ANOVA का एक वन वे क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। सो, हमारे पास एक क्वेश्चन है यहाँ पर, three varieties of wheat are sown in four plots each and the yields are recorded as shown below. Carry out ANOVA to examine the difference between the varieties of wheat. तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन में एक टेबल दी हुई है जिसमें दो चीज़ें दी हुई है, एक तो varieties of wheat A B C और फिर उन तीनों ही वीट को हमने चार प्लॉट्स में ग्रो किया हुआ है, P one, P two, P three और पी फोर। तो उन चारों ही प्लॉट्स में इनकी वीट के कितने प्रोडक्शन हुआ है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, सो और क्वेश्चन में आपको यहाँ पे पता कैसे चलेगा कि वन वे क्लासिफिकेशन ही अप्लाई करना है। सो, उसके लिए क्वेश्चन में देखो, carry out ANOVA to examine the difference between the varieties of wheat. हमें सिर्फ difference between varieties of wheat बोला हुआ है। ओके, यानी कि सिर्फ एक ही वेरिएबल का बोला हुआ है, तो हम सिर्फ यहाँ पर वन वे क्लासिफिकेशन ही करेंगे। अगर यहाँ पे साथ में ये भी लिखा होता एंड करके that the difference between plots, तब हम टू वे क्लासिफिकेशन अप्लाई करते। ओके, सो अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें एच नॉट डिफाइन करना है। सो क्वेश्चन में ये बोला हुआ है ना कि examine the difference between varieties of wheat, तो हम ये मान के चलेंगे कि तीनों ही वीट में कोई भी डिफरेंस नहीं है, यानी कि उनका डिफरेंस जो है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हम एच नॉट में लिखेंगे the difference between three types of wheat is not significant. Okay, हम यही मान के चलेंगे that three types of wheat तीनों का ही प्रोडक्शन जो है वो इक्वल ही हो रहा है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है उनमें। उसके बाद में आपको uh, तीन चीज़ें लिखनी है। पहला एन, एन हमारा यहाँ पे ट्वेल्व होगा। एन यानी कि आपके टेबल में जितने भी एलिमेंट्स दिए हुए हैं ना, टोटल एलिमेंट्स, वो आपका एन हो जाएगा, उनको काउंट करके सिंपली लिखना है। ठीक है, फिर दूसरी चीज़ आपको लिखनी है H is equal to three. H यानी कि हमारे पास रो कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, तो देखो हमारे पास तीन रो दी हुई है, तो मैं यहाँ एच के बाजू में लिख देती हूँ रोज़ ताकि आपको याद रहे। तो थ्री रोज़ थी इसलिए थ्री लिख दिया। उसके बाद तीसरी चीज़ फाइंड करनी है के, के यानी कि आपको कॉलम फाइंड करनी है। तो क्वेश्चन में यहाँ पे देखो चार कॉलम दी हुई है, P one, P two, P three और पी फोर की, तो के हमारा फोर हो जाएगा। ओके, सो ये एन, एच और के, ये तीनों ही चीज़ें आपको फाइंड कर लेनी है पहले। इतना करने के बाद आपको रो वाइज टोटल फाइंड करना है। यहाँ पर देखो रो हमारी A B C three variety वाली जो रो है ना, वो तीनों रो दी हुई है। तो दिए हुए हैं five plus three plus four plus two आ जाएगा फोर्टीन।
उसके बाद second column, sorry second row, four plus four plus three plus three is also fourteen and last row is three plus two plus five plus two is twelve. उसके बाद में ये जो रो वाले टोटल है उस उन सभी टोटल का भी आप टोटल कर लो, तो ये पूरी कॉलम का टोटल आ जाएगा fourteen plus fourteen plus twelve is forty, और ये जो फोर्टी होगा ना वो आपका टी होगा। ओके, तो अभी तक हमने एन, एच, के और टी कैसे निकालते हैं वो तो सीख लिया। अब आगे हम करते हैं, अब हम हमारे टेबल में जितने भी एलिमेंट्स दिए हुए थे ना, जो हमारा ट्वेल्व एलिमेंट्स दिए हुए थे क्वेश्चन में, उन सभी को आपको स्क्वायर करके उन सबको ऐड कर देना है। ओके, तो इसे हम क्या बोलते हैं, sigma I, sigma J, X I J का स्क्वायर। ओके, यहाँ पर ये सभी जो एलिमेंट फोर का स्क्वायर ऐसे एक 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 करके लास्ट टू के स्क्वायर तक आपको ऐड करना है। ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा वन फोर्टी सिक्स। ओके, और इसके बाद में हम करेक्शन फैक्टर फाइंड करेंगे। इसे हम शॉर्ट में सी एफ लिखते हैं और इसकी फार्मूला है टी स्क्वायर अपॉन एन। तो ऊपर देखो हमने टी की वैल्यू फाइंड की थी, हमारी फोर्टी आई थी, और एन हमारा twelve square divide by twelve, answer आ जाएगा one thirty three point three three. इसके बाद में हम टी एस एस फाइंड करेंगे। टी एस एस यानी कि टोटल सम ऑफ स्क्वायर्स। इसकी फार्मूला अब देखो हमने जो ऊपर दो वैल्यूज़ फाइंड की ना, sigma I, sigma J, X I J का स्क्वायर और सी एफ, इन दोनों को आपको माइनस करना है, तो इससे आपका T F sorry T S S आ जाएगा। So one forty six minus one thirty three point three three, answer आ जाएगा twelve point six seven. Okay, इतना करने के बाद में आपको एस एस सी फाइंड करना है। एस एस सी यानी कि sum of square of column. Okay, इसकी फार्मूला होगी sigma T I square divide by K minus correction factor. देखो यहाँ पर फार्मूला में हमारे पास टी आई का स्क्वायर है, टी नहीं है, ठीक है। ओनली ऊपर सी एफ फाइंड किया था तब हमने टी यूज़ किया था, अब हमें टी आई यूज़ करना है। अब ये टी आई क्या होता है, जब आपने रो वाइज टोटल फाइंड किए थे ना ये तीनों वैल्यूज़ फोर्टीन, फोर्टीन और ट्वेल्व, ये सभी आपके टी आई की वैल्यूज़ हैं। ओके, तो जो याद रखना रो वाइज टोटल जो होता है वो आपकी टी आई की वैल्यूज़ होती है। सो, इन सभी का आपको स्क्वायर करके सिंपली इनको ऐड करना है। तो फोर्टीन का स्क्वायर प्लस फोर्टीन का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर आ जाएगा five thirty six sigma T I की, टी आई स्क्वायर की value. Okay, so T sigma T I square five thirty six divide by K हमारे पास फोर है, हमने ऊपर लिखा था नंबर ऑफ कॉलम्स फोर है, माइनस करेक्शन फैक्टर हमारा one thirty three point three three आया था। सो, इसको आप पहले डिवाइड कर दो, five thirty six divide by four, फिर जो भी वैल्यू आए उसमें से one thirty three point three three minus करना तो आएगा zero point six seven. Okay, एस एस सी आ गया और हमने ऊपर टी एस एस फाइंड कर लिया। अब इन दोनों को वैल्यू को माइनस करके आप एस एस ई फाइंड करोगे, यानी कि sum of square of errors. Okay, S S E इसकी फार्मूला क्या हो जाएगी, आपको टी एस एस और एस एस सी को सिंपली माइनस कर देना है तो आपका आंसर एस एस ई का आ जाएगा। So twelve point six seven minus zero point six seven आएगा ट्वेल्व, ये एस एस ई की वैल्यू आ गई। ओके, और अब फ्रेंड्स देखो हमने यहाँ पर तीन सम ऑफ स्क्वायर निकाल लिए हैं। एक तो टी एस एस निकाला फॉर टोटल के लिए, फिर एस एस सी निकाला कॉलम के लिए, और तीसरा एस एस ई निकाला एरर के लिए। तो अब इन तीनों के लिए हम तीन अलग अलग डिग्री ऑफ फ्रीडम भी निकालेंगे। पहला डिग्री ऑफ फ्रीडम हम टोटल के लिए निकालेंगे, इसकी फॉर्मूला होगी N minus one. So N हमारा ट्वेल्व है, so twelve minus one is eleven. और दूसरा एस एस सी निकाला हमने, यानी कि कॉलम के लिए निकाला ना, तो यहाँ पर हम degree of freedom between the classes लिखेंगे, कॉलम नहीं लिखना है आपको, ठीक है। इसकी फॉर्मूला होगी एच माइनस वन और एच हमारा थ्री है, so three minus one is two. Okay, और लास्ट में हमें एरर के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है, क्योंकि हमने sum of square for error भी निकाला था ना, इसलिए। So degree of freedom for error, इसकी फॉर्मूला हो जाएगी N minus one minus H minus one, यानी कि आप डायरेक्टली एन और एच की वैल्यूज़ पुट करके भी आंसर फाइंड कर सकते हो, वरना आप चाहो ना तो हमने एन माइनस वन और एच माइनस वन ऑलरेडी ऊपर फाइंड कर चुके हैं, तो सीधा इलेवन माइनस टू करोगे ना तो भी आंसर आ जाएगा नाइन। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक ANOVA की टेबल बनानी है, तो मैं यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है ना पूरा रब कर रही हूँ। हम यहाँ पे एक ANOVA की टेबल बनाएंगे। सो ये रही हमारी टेबल, इसमें हम पांच कॉलम बनाएंगे। ओके, फर्स्ट कॉलम होगी हमारी सोर्सेज ऑफ वेरिएशन। अब देखो फ्रेंड्स, हमने तीन, मैं वापस से बता रही हूँ, हमने तीन चीज़ के लिए सम ऑफ स्क्वायर निकाला था। पहला टी एस एस टोटल के लिए निकाला था, फिर एस एस सी हमने कॉलम के लिए निकाला था, और फिर एरर के लिए भी निकाला था एस एस ई। तो हम वैसे ही तीनों चीज़ें यहाँ पे लिख देंगे। पहला हम एस एस सी के लिए लिखेंगे बिटवीन द क्लासेस. ओके, जो आपने डिग्री ऑफ फ्रीडम में ब्रैकेट में लिखे है ना, वही सेम चीज़ें आपको लिखनी है, बिटवीन द क्लासेस, फिर लिखेंगे फॉर एरर्स, और लास्ट हम टोटल लिखेंगे। ओके, सेकेंड कॉलम आप डिग्री ऑफ फ्रीडम की बनाओगे, और डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यूज़ हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, तो आप सीधा उनके सामने लिख दो। पहला degree of freedom for between the classes हमारा टू आया था, तो हम यहाँ पे लिख देंगे टू। फिर फॉर एरर्स के लिए हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम आया था नाइन, सो हम यहाँ पे लिखेंगे नाइन, और टोटल हमारा इलेवन आया था तो इलेवन लिख देंगे। ओके, इसके बाद में हमें एस एस की कॉलम बनाएंगे। एस एस यानी कि सम ऑफ स्क्वायर। अब देखो हमने तीन सम ऑफ स्क्वायर फाइंड किए थे। पहला sum of square between the classes के लिए एस एस सी था ना, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन था, तो यहाँ पर हम लिख देंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन। फिर एरर के लिए हमारा sum of square for error S S E आया था ट्वेल्व, सो यहाँ पर हम ट्वेल्व लिख देंगे। और टोटल के लिए हमारा एस एस क्या था, टी एस एस की वैल्यू यानी कि ट्वेल्व पॉइंट सिक्स सेवन, तो टेबल में लिख देंगे ट्वेल्व पॉइंट सिक्स सेवन। इसके बाद आपको मीन सम ऑफ स्क्वायर की एक कॉलम बनानी है, यानी कि M S S, mean sum of square. यहाँ पर हम दो वैल्यूज़ फाइंड करेंगे, एम वन और एम टू की। ओके, एम वन और एम टू के लिए अभी जो हमने दोनों कॉलम निकाली ना, डिग्री ऑफ फ्रीडम और एस एस वाली, इन दोनों को आपको डिवाइड करना है। ओके, न्यूमरेटर में आपको एस एस की कॉलम, सॉरी एस एस की वैल्यू रखनी है zero point six seven divide by two, denominator में डिग्री ऑफ फ्रीडम रखना है। सो आएगा answer zero point three three five. और एम टू के लिए भी सेम वैसे ही ट्वेल्व डिवाइड बाई नाइन करेंगे, आएगा one point three three. Okay, इसके बाद में हमें हमारे लास्ट में एफ कैलकुलेटेड वैल्यू फाइंड करनी है। ANOVA test में हम एफ के F test का यूज़ करते हैं। ओके, सो इतने देर से जो हम कैलकुलेट कर रहे थे वो एफ सी निकालने के लिए कर रहे थे। तो इसकी फॉर्मूला होगी यहाँ पर M two divide by M one. अब देखो friends, M two divide by M one हमने क्यों लिया, क्योंकि एम टू की वैल्यू बड़ी थी एम वन से, one point three three is greater than zero point three three five है ना, इसीलिए M two divide by M one लिया है। अगर एम वन की वैल्यू बड़ी होगी तो एम वन न्यूमरेटर में चला जाएगा और एम टू डिनोमिनेटर में चला जाएगा, वो भी हो सकता है। तो जो वैल्यू बड़ी होगी ना, आपको उसको न्यूमरेटर में रखना है हमेशा और छोटी वाली को डिनोमिनेटर में। ओके, सो यहाँ पर one point three three divide by zero point three three five आ जाएगा थ्री पॉइंट नाइन सेवन। ये आ गई एफ की कैलकुलेटेड। सो टेबल वैल्यू के लिए पहले लिखेंगे कैसे वो देखो, एफ के नीचे छोटा टी लिखेंगे, T for table value, comma करके लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस लिखना है। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ भी रह सकता है, नहीं भी दिया हो सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया हुआ था, इसलिए हमने सीधा फाइव परसेंट ले लिया है। ओके, फिर फाइव परसेंट को डिवाइड बाई हंड्रेड कर देना तो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। अगर क्वेश्चन में पहले से दिया हुआ हो तो डायरेक्ट वही वैल्यू लेना। ओके, फिर कॉमा करके आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम जो हमने दो फाइंड किए ना, एक तो बिटवीन द क्लासेस के लिए टू आया था और एरर के लिए नाइन आया था, तो वो दोनों आपको लिखना है। लेकिन उनका सीरीज़ आपको कैसे लिखना है, तो एफ सी की फार्मूला में हमने एम टू को ऊपर रखा था। एम टू को ऊपर रखोगे ना, यानी कि एम टू के सामने जो भी आपकी डिग्री ऑफ फ्रीडम है नाइन थी, तो वो आपको पहले लिखनी है।
ओके, और फिर नीचे एम वन रखा था, इसलिए एम वन के सामने जो भी डिग्री ऑफ फ्रीडम है टू, उसको हमने बाद में लिखा है। अगर फॉर्मूला उल्टी होती ना, M one divide by M two होता तो ये टू नाइन हो जाता डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में। ओके, हम भी अभी हम नाइन और टू लेंगे। ये ध्यान रखना कि जो वैल्यू एम टू अगर आप ऊपर रख रहे हो तो उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम पहले लिखना और एम वन नीचे लिख रहे हो तो उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम बाद में लिखना। ठीक है, इसे टेबल में कैसे ऑब्जर्व करना है। So this is our F table, और मैंने ऊपर रेड में लिख भी दिया हमें क्या फाइंड करना है। तो इसमें देखो जो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम है ना नाइन और टू, तो लाइन वाइज ही देखना, ये जो पहला नाइन है ना वो आप इसे ऊपर वाली रो में देखोगे, ये रहा नाइन। ओके, और जो टू है बाद वाला वो आपको कॉलम में देखना है, टू ये रहा। अब इन दोनों का जहाँ पे इंटरसेक्शन आ रहा है ना, अब ये टेबल में हमारे पास दो दो वैल्यूज़ दी हुई है, हर एक इंटरसेक्शन के लिए दो दो वैल्यूज़ दी हुई है। तो जो ऊपर वाली वैल्यू है ना वो फाइव परसेंट के लिए है, और जो नीचे जो बोल्ड में लिखा हुआ है, थोड़ा डार्क में लिखा हुआ है, वो one percent level of significance के लिए है। तो हमारे तो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हमने फाइव लिया है, इसलिए हम ऊपर वाली वैल्यू लेंगे नाइनटीन पॉइंट थ्री एट। तो यहाँ पर हम लिखेंगे नाइनटीन पॉइंट थ्री एट, ये टेबल वैल्यू आ गई। और अब आपको कैलकुलेटेड वैल्यू और टेबल वैल्यू को कंपेयर करना है, और इसके लिए कंडीशन होती है that calculated value table value से छोटी होनी चाहिए या फिर उससे इक्वल होनी चाहिए, तब तक हमारा एच नॉट एक्सेप्ट हो सकता है। अगर कैलकुलेटेड वैल्यू बड़ी हो जाती है टेबल वैल्यू से तो हमारा एच नॉट रिजेक्ट हो जाता है। ओके, तो यहाँ से सो हमारा एच नॉट जो है वो एक्सेप्ट हो जाएगा, यानी कि हम कह सकते हैं that the difference between three types of weight is not significant. Okay, so ये क्वेश्चन हमारा यहाँ कंप्लीट हो गया वन वे क्लासिफिकेशन का। आई होप कि आपको ये मेथड समझ आई होगी। अब फ्रेंड्स एक क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, उसे आप सेम इसी तरीके से सॉल्व कीजिए और उसका आंसर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जो एफ़ की वैल्यू आएगी ना आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू, वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, ताकि मैं बता सकूँगी कि आपका आंसर राइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। Okay, so this is your question, आप इसे सॉल्व कीजिए, सेम इसी टाइप का सम है, जैसे जैसे मैंने स्टेप्स बताए वैसे वैसे सॉल्व करके इसका आंसर निकालिए और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के भी अपडेट्स मिलते रहें। Thank you.